हमेशा हंसती रहने वाली और सबको हंसाने वाली bharti singh को आया रोना। bharti singh बीच Show में रो पड़ी। Sonu Sood जो Show पर गेस्ट के तौर पर आए थे, उनके सामने bharti singh अपनी आंखों से आंसू को निकलने से नहीं रोक पाई। इनफैक्ट Bharti के साथ-साथ Sonu Sood की आंखों में भी आंसू आ गए। bharti singh जो कि डांस दीवाने Show का हिस्सा है, इसी Show पर Sonu Sood गेस्ट के तौर पर आए थे, लेकिन Show के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि bharti singh को रोना आ गया और Bharti को देखकर Sonu Sood भी अपने आंसू नहीं रोक पाए। ये Show जहां पर bharti singh अपने जोक सुनाती है, माहौल को हल्का करती है, इसी दौरान इस Show का माहौल एकदम इमोशनल हो गया। रोते हुए bharti singh ने यह भी बताया कि क्यों शादी को इतने साल होने के बावजूद bharti singh बच्चा प्लान नहीं कर पा रही है। डांस दीवाने का इस बार का ये जो एपिसोड था, ये स्पेशल एपिसोड था। Sonu Sood जो मसीहा के रूप में उभरे कोविड के दौरान, वो इस Show पर गेस्ट के तौर पर थे। Show में काफी स्पेशल एक्ट्स रखे गए थे और कोविड को देखते हुए एक एक्ट रखा गया था जिसमें डांस करते हुए एक आदमी ने कहानी बताई कि किस तरह से दो महीने के बच्चे को कोविड हुआ और वो अपने इस बच्चे को बचा नहीं पाया। डांस के रूप में इस कंटेस्टेंट ने ये कहानी कहने की कोशिश की, लेकिन इस कहानी को देखकर सभी की आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि अभी माहौल ऐसा चल रहा है, कई ऐसी कहानियां हैं जहां पर परिवार के कितने ही लोग खत्म हो चुके हैं। और इसी एक्ट को देखकर bharti singh इमोशनल हो गई। उन्होंने बताया कि उनकी मॉम को भी कोविड हुआ था और वो बहुत टेंशन में थी। bharti singh कहती थी कि उनकी मॉम का कॉल आता था, पड़ोस में आज इसकी डेथ हो गई, आज उसकी डेथ हो गई, और तब bharti singh को डर लगता था कि कभी उनकी मॉम को लेकर ऐसा कोई कॉल उन्हें ना आ जाए। इसके आगे bharti singh कहती है कि पता नहीं अब तो छोटे-छोटे बच्चों को भी कोरोना हो रहा है। bharti singh ने Sonu Sood को यह भी बताया कि पिछले कुछ सालों से मैं और haarsh बच्चा प्लान करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जब इस तरह की कहानियां सामने आती है तो डर लग जाता है। bharti singh ने कहा कि मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, मैंने बहुत कठिनाइयां देखी है, लेकिन मैं इतनी स्ट्रांग नहीं कि मैं इस तरह का दर्द झेल लूं, एक मासूम की डेथ झेल पाऊं। और यही कारण है कि बहुत सोचने के बावजूद मैं haarsh से बेबी प्लानिंग के बारे में बात नहीं करती। Bharti की ये बात सुनकर सेट पर एक इमोशनल माहौल हो गया। Sonu Sood की आंखों में भी आंसू आ गए और नोरा फतेही जो कि इस Show का हिस्सा थी वो भी रोने लग गई। तो कुछ इस तरह से कोरोना के कारण इस Show का माहौल भी बदला बदला लगा। हालांकि शोज में इस तरह के एक्ट्स कई बार दिखाए जाते हैं, इमोशनल स्टोरीज दिखाई जाती है ताकि लोगों से कनेक्ट हो पाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस माहौल से जुड़ पाए।